बेटिण का बोट डालूँगा जोकि प्लास्टिक सीट पे कैसे चिपकाया जाता है और कैसे डिल के जाता है इसके बारे में हम आप लोगोंको अगले वीडियो में दिखाऊंगा की कैसे उसमें डिल करें और कैसे चिपकाये तो दोस्तों हम आप लोगों को अभी दिखा रहे हैं कि प्लाइस्टिक सीट पर जो मैंने पहले से पेंटिंग चिपका रखा है सिर्फ उसी का हम वीडियो आज डाल रहे हैं और अगले वीडियो में हम आप लोगों के बीच पेंटिंग कैसे चिपकाया जाता है और कैसे डिल किया जाता है इसके बारे में हम बताएंगे तो दोस्तों अगर यह मेरा वीडियो आप सब लोगों को पसंद आए तो लाइक किजिएगा, सेर किजिएगा, सस्क्राइब किजिएगा और वेल आइकन दबा दिजिएगा तो चले दोस्तों हम आप लोगों को प्लास्टिक सीट में जो पेंटिंग लगा हुआ है उसका वीडियो आप लोगों को दिखाते है दोस्तों आज मैं आप लोगों के बीच पेंटिंग बोर्ड का डिजाइन डाल रहा हूँ जो की पेंटिंग लगा हुआ है और इसमें पेंटिंग मैंने खुद से लगाया है मैं आप लोगों को बताऊंगा इसमें डिल किस तरह से क्या जाता है और पेंटिंग कैसे लगाया जाता है तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि इसमें पेंटिंग लगा हुआ है यह 12-24 का बोर्ड है तीनाट का टुकरा है यह छोटा वाला बोर्ड है तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैं आप लोगों को बताऊंगा इसमें पैंटिंग किस तरह से लगाया जाता है और कैसे आप सब भी लगाईएगा तो मैंने इसमें पैंटिंग लगाया हुआ है पहले से हमने लगा के रखा था मैं आप लोगों को बताऊंगा कि पैंटिंग इसमें कैसे लगाया जाएगा और किस तरह साब सब भी लगा सकते हैं और कैसे इसमें डिल किया जाता है यह पलास्टिक सीट में लगा हुआ है दोस्तों मैं इसको पलट के आप लोगों को दिखाऊंगा या प्लास्टिक सीट में पेंटिंग लगा हुआ है आप सब भी लगा सकते हैं दोस्तों आप सब बताईएगा कि यह मेरा पेंटिंग जो आप लोगों को कैसा लगा दोस्तों आप जो देख रहे हैं बुझला जैसा जो बिंदा जैसा है इसी पर हम डिल करेंगे इस पर मैं डिल करके आपको दिखाऊंगा कि इसमें डिल किस तरह से क्या जाता है तो दोस्तों आप देख सकते हैं अब देख सकते हैं दोस्तों यह बारत चोविस का बोर्ड का टुकरा है जो की तीन बाई चार का है तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यह जो बिंदा जैसा है यह बारत बिंदा है इसमें क्योंकि यह बारत चोविस का बोर्ड है यह तीन फीट में मैं दिखा रहा हूँ अब आपको चार फीट भी दिखा देता हूँ कि इधर भी आप देख सकते हैं कि इसमें भी बारत बिंदा है दोस्तों तो इसी बिंदा पे हम आप लोगों को डिल करके दिखाऊंगा कि डिल कैसे क्या जाता है तो दोस्तों अब मैं इस बोड को पलट के आप लोगों को दिखाता हूँ कि अप प्लास्टिक सीट में लगा हुआ है तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि अप प्लास्टिक सीट में लगा हुआ है इसे हम आप लोगों को पेंटिंग लगा के दिखाऊंगा कि इसमें पेंटिंग किस तरह से लगाया जाता है तो दोस्तों अगर यह वीडियो आप सब लोगों को पसंद आए तो लाइक किजिएगा सेर किजिएगा सस्क्राइब किजिएगा और वेल आइकन दवा दिजिएगा फिर मिलेंग मैं आप से अगले वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद